अगर आप यूपीआई से लेन देन करते हैं, जैसे Phonepe, Paytm, Google Pay, ऐसे अगर आप जो कि यूपीआई ऐप से लेन देन करते हैं तो अब आपको जो कि ये नया नियम का पालन करना होगा। अगर आप इन नए नियमों का पालन नहीं करते हैं तो आपकी जो यूपीआई आईडी है वो बंद कर दी जाएगी, यानी कि क्लोज़ कर दिया जाएगा। ना ही आप किसी को मनी ट्रांसफ़र कर पाएंगे और ना ही आप किसी को जो कि मनी किसी से रिसीव कर पाएंगे यानी प्राप्त कर पाएंगे, ना ही किसी को भेज पाएंगे। तो क्या है ये नया नियम, इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं कि आपको नया नियम का पालन करना है। तो नमस्कार, मैं सूरज कुमार और आप सभी का हमारे चैनल में स्वागत है। तो चलिए वीडियो को कर लेते हैं स्टार्ट और आप इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। अभी अगर किसी को पैसे ट्रांसफ़र करने की बात हो तो ज़्यादातर जो कि लोग यूपीआई का इस्तेमाल करते हैं, जैसे हो गया Phonepe, Google Pay, Paytm, ऐसे और भी ये कुछ पॉपुलर ऐप्स है और भी कई सारे जो कि यूपीआई ऐप है जिससे कि आप अपने बैंक अकाउंट को लिंक करके मिनटों में जो है कि लाखों रुपया आप जो कि ट्रांसफ़र कर सकते हैं। और ऐसे में होता क्या है, जैसे कि आपने कोई आपके पास मोबाइल नंबर है और आपने जो है कि यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर से आपने यूपीआई अकाउंट बनाया, आपने यूपीआई यूज़ किया और कुछ टाइम बाद आपने यूपीआई को यूज़ करना बंद कर दिया और आपका जो कि मोबाइल नंबर है वो भी आपने आपका जो मोबाइल नंबर था वो भी किसी रीज़न से आपका बंद हो गया या फिर आपने वो मोबाइल नंबर को यूज़ करना छोड़ दिया। तो आपको पता है अगर आपके कोई भी मोबाइल नंबर है, आप 3 महीने से ज़्यादा अगर वो नंबर आपका बंद रहता है, वो नंबर दूसरे के नाम पे इशू हो जाता है। तो ऐसे में अगर दूसरे के नाम से अगर इशू हो जाता है सेम नंबर, और जब आप यूपीआई अकाउंट क्रिएट करते हैं तो अगर आप फर्स्ट टाइम भी यूपीआई अकाउंट क्रिएट करते हैं वन टाइम पेमेंट करने के लिए, तो वहाँ पर आपका जो मोबाइल नंबर से आपका जो यूपीआई आईडी है जनरेट हो जाता है और आपका मोबाइल नंबर से एक यूपीआई आईडी वहाँ पर जनरेट होकर के लिंक हो जाता है। तो ऐसे में क्या है, अगर आपने बहुत पहले जो कि आपने यूपीआई अकाउंट क्रिएट किया था, आपने जो कि यूपीआई यूज़ किया था किसी को पैसा ट्रांसफ़र करने के लिए और बीच में आपने जो है उसको इनएक्टिव कर दिया, आपने यूपीआई को यूज़ करना छोड़ दिया, तो ऐसे में बहुत सारे जो है कि जो गलत अकाउंट में पैसे जो कि ट्रांसफ़र होने का संभावना यहाँ पे ज़्यादा हो जाता है, क्योंकि आपका जो मोबाइल नंबर है वो तो किसी और का हो गया और उस नंबर से आपका ऑलरेडी जो है कि यहाँ पर यूपीआई आईडी क्रिएट हो गया था। तो इसलिए यहाँ पर नया नियम है कि अगर आपके पास, अगर आप यूपीआई यूज़ करते हैं, अगर आपके मोबाइल नंबर से यूपीआई अगर आपका बना हुआ है आईडी और अगर आपने पिछले एक साल में कोई भी आपने ट्रांजैक्शन नहीं किया, आपने या फिर आपके फैमिली मेम्बर नहीं किया है, तो वो जो यूपीआई आईडी है उसको इनएक्टिव यानी कि सरकार द्वारा बंद कर दिया जाएगा। तो इससे बचने के लिए अगर आप चाहते हैं कि आपका जो यूपीआई बंद ना हो, आपका यूपीआई जो क्लोज ना हो, आप जैसे आप लेन देन कर रहे हैं वो लेन देन जो है कि यहाँ पे चालू रहे यानी कि कंटिन्यू रहे, तो उसके लिए अगर आपने कोई आपके पास कोई ऐसी यूपीआई आईडी जिसने का आपने बहुत दिनों से ट्रांजेक्शन नहीं किया है, तो उससे आपको कोई भी छोटे मोटे ट्रांजेक्शन करने हैं, चाहे आपको पैसा ट्रांसफ़र करना है या फिर किसी से रिसीव करना है, तो यहाँ पर आपको जो है कि इस तरीके से आपकी यूपीआई आईडी जो है तभी आपकी एक्टिव रहेगी, नहीं तो आपका जो यूपीआई आईडी है वो उसको बंद कर दिया जाएगा, क्लोज कर दिया जाएगा। और ऐसे में यहाँ पे इसके नाम से बहुत सारे आपके साथ फ्रॉड भी हो सकता है कि आपका UPI ID जो है कि बंद हो गया है या फिर बंद हो जाएगा, इसको चालू करने के लिए सरकार के नियम आया है, नया गाइडलाइन आया है। तो ऐसे में आपको जो यहाँ पर जो फ्रॉडस्टर हैं, ऐसे में जो फ्रॉड कॉल, जो फेक कॉल होते हैं, तो इससे भी आपको बचने की ज़रूरत है कि आप अफवाह में ना रहे। आप ये काम जो है कि खुद से कर सकते हैं और इसके लिए आपको कोई कॉल नहीं करेगा, ना ही आपसे कोई कस्टमर करके कॉल करके आपको बताएगा कि आप इसको एक्टिवेट करें या फिर जो कि ऑनलाइन कोई भी आपको इसके रिगार्डिंग आपको कॉल करके नहीं बताएगा। तो यहाँ पर अगर आप चाहते हैं कि आपका UPI ID चालू रहे, आपका पेमेंट जो लेनदेन है कंटिन्यू रहे, तो आपने अगर पिछले एक साल में कोई ट्रांजेक्शन नहीं किया आपने या फिर आपके फैमिली मेम्बर्स में, तो आप जाइए वहाँ पर कोई ना कोई छोटे मोटे ट्रांजेक्शन कीजिए और अपने UPI को आप कंटिन्यू रखिए अगर आप पेमेंट करना चाहते हैं तो। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आएगा। वीडियो पसंद आएगा वीडियो को एक लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।